नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का, स्वागत है आपका study के एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आपने Lay's कंपनी के चिप्स ज़रूर खाए होंगे। पोटैटो चिप्स आपने देखे कितने क्रिस्पी होते हैं, टैंगी होते हैं। अब उसको उगाने का एक यहाँ पे मैकेनिज्म होता है, जो वहाँ पे पोटैटो यूज़ किया जाता है वो एक स्पेशल क्वालिटी का पोटैटो होता है, जिसकी वजह से Lay's काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है, काफ़ी ज़्यादा बिकता है। अब आप देखें अगर पेप्सिको के ओवरऑल ग्रॉस टर्नओवर की बात करें दुनिया भर में, तो इस तरह के जो पोटैटो चिप्स हैं वो one of the highest selling point बनते हैं। यूएसपी उनकी काफ़ी हाई है, यूनिक सेलिंग पॉइंट उनका काफ़ी ज़्यादा हाई है। उसका रीज़न है उनके पीछे ग्रो होने वाले एक स्पेशल काइंड के पोटैटो। अब वो स्पेशल काइंड के पोटैटो क्या हैं, वो किस तरह से उन्होंने रजिस्टर करा रखे हैं, किस तरह से उस पर आईपीआर लिया हुआ है, ये सब जानेंगे इस वीडियो में। और साथ ही साथ ये जानेंगे कि अभी क्या क्राइसिस फेस होने वाली है पेप्सिको की। पेप्सिको जो कि Lay's की पेरेंट कंपनी है, जो Lay's कंपनी या फ्रिटो ले को चलाती है, अब उनको एक काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है भारत में इन पोटैटोज़ के एक कल्टीवेशन को लेके। यहाँ पे जो उनके आईपीआर के राइट्स हैं वो लूज़ करने वाली है, जो स्पेशल वैरायटी के पोटैटो जो इंडिया में ग्रो करा रही है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इंडिया ने रिवोक कर दिया है patent PepsiCo Lay's potatoes का। अब वो उस तरह के पोटैटोज़ को यहाँ पे पेटेंट नहीं करा पाएगी, इवन if अगर वो ग्रो कर रही है तो उस पर उसका सोल राइट नहीं होगा। अब इसके पीछे काफ़ी रीजंस बताए जा रहे हैं। एक केस बताया जा रहा है जो 2019 में फ्रीटो ले ने इंडिया के फार्मर्स के अगेंस्ट गुजरात में फाइल कर दिया था। कुछ एक पुअर डॉक्यूमेंटेशन के प्रूफ यहाँ पे बताए जा रहे हैं जो उन्होंने प्लांट वैरायटी प्रोटेक्शन एजेंसी को सबमिट किया था, यानी उनकी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो भी ठीक नहीं थी, जो उन्होंने आईपीआर के लिए डॉक्यूमेंट्स जमा किए हैं वो लॉ के अकॉर्डिंग ठीक नहीं है, इसलिए शायद पेप्सिको अब वापस से इस तरह के पोटैटो पे, जिसको हम कहते हैं एफ सी फाइव की जो ब्रीड है, उस पर कोई भी आईपीआर क्लेम नहीं कर पाएगी। तो जानेंगे एग्जैक्टली इस वीडियो में कि किस तरह से ये आईपीआर क्लेम होता है और कौन इनके पीछे, यानी इस पूरे केस को परस्यू करने में एक काफ़ी फेमस एक्टिविस्ट रही हैं जिन्होंने फार्मर्स को उनके लाइवलीहुड राइट्स को दिलवाया है। तो कविता कुरुगांती ने इस केस को 2019 से परस्यू किया और अब जाके उनको सक्सेस मिली और पेप्सिको के पास से ये राइट्स जो है वो छीन लिए गए हैं, यानी फार्मर्स अब एफ सी फाइव पोटैटो को ग्रो कर पाएंगे। तो जानेंगे exactly F C five potato क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्यों वो क्रिस्पी और टैंगी टेस्ट आपको अच्छा लगता है और क्या ऐसा है Lay's में जो बाकी लोकल मिलने वाले चिप्स में नहीं है। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं at the rate Kapil live पे, यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। At the rate Kapil Sikka Twitter handle पे फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं F C five potato breed की। क्या है ये पोटैटो ब्रीड? हम देखते हैं पोटैटो में काफ़ी ज़्यादा वाटर कंटेंट होता है। अगर आपने घर में भी इस तरह के चिप्स, जैसे कि भारत में आम घरों में भी पोटैटो चिप्स बनते हैं, लेकिन वो मज़ा नहीं आता, वो टेस्ट नहीं आता, वो क्रिस्पनेस नहीं आती। देखिए, क्रिस्पनेस का सबसे बड़ा रीज़न होता है उसमें मिलने वाला मॉइस्चर कंटेंट। पोटैटो में काफ़ी हाई मॉइस्चर कंटेंट होता है, उस मॉइस्चर कंटेंट होने की वजह से पोटैटो उस तरह से क्रिस्प नहीं हो पाते जब आप उनके चिप्स बनाने की कोशिश करते हैं। तो पेप्सिको ने क्या किया, उन्होंने वर्ल्ड ओवर इस तरह की ब्रीड्स डेवलप की हुई हैं, पोटैटो की इस तरह के वैरायटीज़ डेवलप की हुई हैं जिसमें मॉइस्चर कंटेंट काफ़ी ज़्यादा कम है। इनफैक्ट पहले तो ये होता था कि पोटैटो जो है बाहर से आता था उनका और उस पोटैटो को यहाँ प्रोसेस किया जाता था। लेकिन 2008 में इनके जो बिज़नेस में, इनफैक्ट इंडिया का जो लेस का बिजनेस है वो काफ़ी ज़्यादा हिट हुआ। उस समय क्रॉप जो है काफ़ी ख़राब हो गई थी। तो जो जेनरिक क्रॉप्स थी उनके ख़राब होने की वजह से लेस को यहाँ पे अपनी क्रॉप्स को पेटेंट करना पड़ा और अपने लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे उनको ये पोटैटो ग्रो करने पड़े। तो अब यहाँ पे कुछ ऐसे फार्मर्स हैं पंजाब में, अगर आप देखेंगे पंजाब सबसे बड़ा फार्म एरिया जो है पेप्सिको यूज़ करती है, वहाँ पे कुछ इस तरह की एफ सी फाइव की क्रॉप्स ग्रो की जाती हैं जो सिर्फ और सिर्फ लेस के लिए ही ग्रो की, की जाती हैं। अब यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होती है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मर्स को एक प्री डिसाइडेड प्राइस दे दिया जाता है और उस पर फिर वो पेप्सिको के लिए पोटैटो ग्रो करते हैं। जो भी पोटैटो की प्रोड्यूस होती है वो सारी पेप्सिको खरीद लेती है और उससे प्रोसेस करके आपको चिप्स आपके घर तक या फिर आपकी मार्केट तक भेजती है। अब एफ सी फाइव को इन्होंने तभी <clears throat> उस पूरे के पूरे क्रॉप फेलियर के बाद एफ सी फाइव इन्होंने एक तरह से जेनेटिकली मॉडिफाई किया, या फिर कह सकते हैं कि एक अलग तरह से ब्रीड को यहाँ पे उन्होंने तैयार किया। ठीक है, अब ये ब्रीड तैयार करने में उन्होंने सबसे ज़्यादा जो चीज़ पे ध्यान दिया वो था वाटर कंटेंट कम करने के लिए। अगर आप देखेंगे पोटैटो जो एफ सी फाइव है जो कि फ्रिटो Lay's यूज़ करती है, पेप्सिको यूज़ करती है, उसमें वाटर कंटेंट लगभग अस्सी परसेंट ही है, जबकि आप अदर वैरायटीज़ में देखेंगे eighty five to ninety percent, ninety five percent मिलता है। अब 2009 से एफ सी फाइव को कमर्शियल यूज़ के लिए दे दिया गया और पंजाब में फार्मर्स इसको ग्रो कर रहे हैं प्री डिसाइडेड प्राइसेस पे। इसके बाद उनसे ख़रीदने के बाद पेप्सिको इनको अपने प्लांट्स में ले जाती है, इनकी चॉपिंग करती है, इनको प्रोसेस करती है और उनको पैक करके आप तक पहुंचाती है। अच्छा, अगर हम इस इस एफ सी फाइव के जो पूरे वर्ल्ड में इस तरह की वैरायटीज़ यूज़ हो रही हैं, इसके अगर हम कल्टीवेशन पे देखें तो एक डॉक्टर रॉबर्ट डब्ल्यू हुप्स थे जिन्होंने वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा पोटैटो पेटेंट्स कमाए हैं। सबसे ज़्यादा पोटैटो पेटेंट्स वर्ल्ड में इन्हीं के नाम पे हैं। सबसे ज़्यादा पोटैटो की जो वैरायटीज़ हैं इन्होंने ही प्रोटेक्ट या इन्होंने भी I P R के माध्यम से ओन करते हैं या इन्होंने ही उनको डेवलप किया है। अब इनको हायर किया था फ्रिटोले कंपनी ने। फ्रिटोले जैसे कि मैंने आपको बताया कि पेप्सिको का चिप्स का बिजनेस देखती है, वहाँ पे प्रिंसिपल साइंटिस्ट थे और उन्होंने 1987 में इस तरह के रिसर्चेस के थ्रू एफ सी फाइव जैसी वैरायटीज़ को प्रोड्यूस किया। ये एक तरह से पोटैटो ब्रीडर का काम कर रहे हैं, मतलब ये कंपनी के लिए पोटैटो ग्रो करवा के देते हैं। अब बाद में डिजीज़ रेजिस्टेंट पोटैटोज़ भी लाए गए, जिससे कि इनका जो बिजनेस है, यानी अगर देश दुनिया भर के अलग अलग पोटैटो वैरायटीज़ को डिजीज़ पकड़ भी रही है, उनमें डिजीज़ आ भी रही है, तो जो पेप्सिको के जो भी या फिर लेस के <clears throat> जो भी कमर्शियल फार्म्स हैं वहाँ पे किसी भी तरह की डिजीज़ नहीं हो रही है, क्योंकि इन्होंने इस तरह की डिजीज़ रेजिस्टेंट वैरायटीज़ को भी प्रोड्यूस किया और उनको टाइम टू टाइम ये लोग करते गए, आईपीआर के माध्यम से उनको पेटेंट कराते गए। यानी कहीं ना कहीं इन्होंने एक मोनोपोली बना ली पोटैटो के चिप्स बिजनेस में। ठीक है, पोटैटो तो ठीक है बहुत आम है, अगर आप जाएंगे साउथ अमेरिका में तो वहाँ पे काफ़ी मेजर एरिया जो है पोटैटो ग्रो किया जाता है, बट वो पोटैटो कमर्शियली वायबल नहीं होता, वो लोकल यूज़ के लिए होता है, फार्मर उसको लाइवलीहुड के लिए यूज़ करते हैं। भारत में भी आप देखते हैं पोटैटो काफ़ी इंपॉर्टेंट वेजिटेबल है आपके डे टू डे फूड में, लेकिन यहाँ पे भी जो पोटैटो की क्वालिटी आती है वो अलग अलग तरह से वेरी करती है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा कोई को बहुत प्रिसीशन के साथ उसको नहीं डेवलप किया जाता, नहीं ग्रो किया जाता। अगर हम बात करें आईपीआर की कि पोटैटो को लेके क्या आईपीआर लॉज हैं, तो भारत में पोटैटो लगभग आप देखेंगे 151 जो इसके वैरायटीज़ हैं वो रजिस्ट्रेशन के लिए ओपन की गई हैं कि ये वैरायटीज़ आप रजिस्टर करा सकते हैं और आईपीआर एक्ट में आप इनके बेनिफिट्स ले सकते हैं। साथ ही साथ देखेंगे पीपीवीएफआर एक्ट में ये जो पोटैटोज़ हैं इनको रजिस्टर कराया जाता है। अब एक बार पीपीवी यानी प्लांट प्लांट प्रोटेक्शन जो अथॉरिटी है वो अगर आपको सर्टिफिकेट दे देती है तो आपके पास एक एक्सक्लूसिव राइट बन जाता है ब्रीडर का। आप उसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, मार्केट कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो वही जो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन है, सर्टिफिकेशन है, वो पेप्सिको को मिला हुआ है। पेप्सिको ने P C P S five मतलब देखें F C five sorry F C five को ग्रो करने के बाद उसको रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया था 2011 में, 2016 में उसको रजिस्ट्रेशन मिला। अब हुआ क्या, 2019 में उसने देखा कि गुजरात के कुछ फार्मर्स इसी तरह का, इसी तर्ज पे एफ सी फाइव जैसा ही पोटैटो ग्रो कर रहे हैं, जबकि इसको ग्रो करने का राइट पेप्सिको का कहना है हमारा ही था। उन्होंने उन फार्मर्स पे केस डाल दिया, फार्मर्स को लीगल इश्यूज में फंसा दिया, उसको लेके काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकल बैकस्लैश आया, फार्मर बैकस्लैश आया और कंपनी को पीछे हटना पड़ा। कंपनी ये कह रही थी कि आप हमारा आईपीआर इन्फ्रिंज कर रहे हैं, कंपनी ने एक एक करोड़ के जो <clears throat> सूट्स हैं वो फार्मर्स पे डाल दी और बोले फार्मर्स को पे बैक करना पड़ेगा। अब इसके चलते वो फार्मर्स ने काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट किया और protection of plant varieties and farmers rights act के चलते फार्मर्स का ये कहना था कि हम ये जो प्रोड्यूस कर रहे हैं ये ठीक है, सिमिलर हो सकती है एफ सी फाइव जैसी, बट हमारे पास भी राइट है इसे ग्रो करने का, क्योंकि हम यहाँ पे लाइवलीहुड के लिए ग्रो कर रहे हैं। और आप जानते हैं जब भी बात आती है फार्म लॉज में या जब भी बात आती है फार्मर्स को लेके, जब भी बात आती है फार्म लॉज को लेके, तो हमेशा लाइवलीहुड हम को हमने एक प्राइम ऑब्जेक्टिव बनाया है। तो यहाँ पे फार्मर का लाइवलीहुड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी आईपीआर मैकेनिज्म के बजाय। तो यहाँ पे जो आईपीआर इन्फ्रिंजमेंट का केस था ये बैकस्लैश कर गया और ये बैकलैश होने के बाद पेप्सिको को पीछे हटना पड़ा। पेप्सिको ने अपना सूट तो विड्रा विड्रू कर लिया, लेकिन एक कुछ एक एक्टिविस्ट है उनको लगा कि पेप्सिको अननेसेसरी यहाँ पे फार्मर्स को एक्सप्लॉइट कर रही है, अननेसेसरी एक ऐसी ब्रीड जिसको वो कह रही है कि उन्होंने बहुत ही उत्तम तरीके से बनाया या बहुत ही अलग तरह की ब्रीड है, तो ऐसा इसमें कुछ नहीं है, इसमें सिर्फ वाटर कंटेंट कम किया, वो तो वैसे भी हमारे फार्मर्स भी उसको हाइब्रिड के नाम पे कर सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप अपने पूसा यूनिट की बात करेंगे देश में जो इस तरह के डेवलपमेंट्स करता है, इस तरह के रिसर्चेस करता है, तो वो भी इस तरह की काफ़ी प्लांट वैरायटीज़ या पोटैटो वैरायटीज़ बना चुके हैं और फार्मर्स उसको ग्रो कर रहे हैं। तो ऐसा कुछ बहुत खास नहीं है इनके इस पूरे के पूरे प्रोसेसिंग में। तो यहाँ पे वही उन्होंने कहा कि अगर फार्मर्स इसको अपने लाइवलीहुड के लिए यूज़ करें तो फार्मर्स को यूज़ करने दिया जाए। पेप्सिको को लगा कि बात ख़राब हो रही है, अननेसेसरी इन फार्मर्स के पीछे हम जाएंगे तो फिर हमें अपना बिजनेस जो है खोना पड़ेगा, लेकिन तब तक काफ़ी देर हो चुकी थी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पीपीवीएफआर जो एक्ट है उसे 2001 में पास किया गया था। अब देखिए उस एक्ट में है क्या, उस एक्ट में ना प्लांट प्रोटेक्शन की बात की गई है और साथ ही साथ प्रोड्यूसर के प्रोटेक्शन की भी बात की गई है। वहाँ पे यह कहा गया कि अगर कोई भी फार्मर लाइवलीहुड के लिए कोई भी अवेलेबल वैरायटी देश में उगाता है तो उसे रोका नहीं जाएगा। तो यही यहाँ पे उन फार्मर्स का कहना है कि एफ सी फाइव जो है वो वाइडली अवेलेबल है, कई लोग उसको ग्रो कर रहे हैं, तो अगर हमने भी उसको ग्रो किया तो इसमें क्या दिक्कत है, हमको उसको कमर्शियली यूज़ नहीं करने जा रहे हैं, हम एक बहुत छोटे लेवल पे ग्रो करेंगे, छोटे लेवल पे ही उसको बेचेंगे। तो इसी को लेके जो बैकलैश था ये काफ़ी ज़्यादा हुआ। और ऐसे में जैसा कि मैंने आपको बताया कुरुम, कुरुंगंती करके जो एनवायरमेंटलिस्ट थी उन्होंने इस केस को परस्यू किया और परस्यू करते समय उन्होंने देखा कि जब पेप्सिको ने 2011 में इसके patent के लिए अप्लाई किया था तो पेप्सिको ने काफ़ी चीज़ें भारत के इस अथॉरिटी से छुपाई थी। तो वो काफ़ी ऐसी चीज़ें थी सर्टिफिकेशन के टाइम में जो पेप्सिको को बताना चाहिए था, पेप्सिको ने उन उन डॉक्यूमेंटेशन को पूरा नहीं किया और फिर भी उसको इस तरह के आईपीआर के राइट्स मिल गए। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि पेप्सिको ने अपने अपने ये कह सकते हैं कि पोजीशन का या अपने पैसे का फ़ायदा उठा के फार्मर्स को उनके लाइवलीहुड से दूर करने की कोशिश की है। अब जैसे कि जैसे ये चलता रहा आगे, फाइनली यही ऑर्डर आया कि पेप्सिको जो है फार्मर्स को हैरेस कर रहा है, केसेस फाइल कर करके, इन्फ्रिंजमेंट की बातें कर करके उनको डरा रहा है। यहाँ पे उनके पास भी राइट है कि वो इस तरह के प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। जब उन्होंने डॉक्यूमेंटेशन देखे तो पता चला कि नेसेसरी जो डॉक्यूमेंटेशन थे वो अवेलेबल ही नहीं है। किस तरह से यहाँ पे प्लांट प्रोटेक्शन एजेंसी ने उनको के आईपीआर के राइट्स दे दिए। पता चला कि जब जैसे डॉक्टर हुप्स जो हैं वो ब्रीडर थे, लेकिन जब एप्लीकेशन फाइल हुई तो फ्रीटो ले की तरफ से फाइल हुई, तो यानी जो कम्प्लीटली डॉक्टर हुप्स और फ्रीटो ले के बीच का अग्रीमेंट है उसको डिस्क्लोज नहीं किया गया। ये कहा गया कि फ्रीटो ले ही इस इस वैरायटी की ओनर है। टेक्निकली ये डॉक्टर हुप्स के नाम से आनी चाहिए थी एप्लीकेशन, क्योंकि ओनर वो थे। उन्होंने अपने patent जो है पेप्सिको को दे दिए, पेप्सिको ने उस patent को इंडिया में रजिस्टर करा लिया। तो यहाँ पे क्लैरिटी नहीं थी कि कौन प्रोड्यूस कर रहा है, किसने इसको आइडेंटिफाई किया था। तो ये सारी चीज़ें जो P P V F R authority से दूर रखी गई। सो अल्टीमेटली क्या हुआ, अल्टीमेटली जब फाइनल डिसीजन आया, फाइनल ऑर्डर में यही कहा गया कि हम इसको रिवोक कर रहे हैं। अब एफ सी फाइव या आगे की जो भी इस तरह की क्रॉप की या पटैटो की ब्रीड्स आएंगी उस पर अभी हम पेप्सिको को आईपीआर नहीं देंगे जब तक पेप्सिको हमें कैटेगरिकली नहीं दे देता सारे डॉक्यूमेंट्स। तो अब यहाँ पे बात चल रही है कि जब पेप्सिको फ्रेश डॉक्यूमेंटेशन करेगा, फ्रेश जब यहाँ पे वो अपने फाइलिंग करेगा तो फिर आईपीआर उसको दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा, ये बात की बात है। लेकिन फिलहाल तो यही है कि ये जो आईपीआर एफ सी फाइव का था ये रिवोक कर लिया गया है। अच्छा, बात करते हैं, क्योंकि हमने बात की है protection of plant varieties and farmers rights authority की, हम बार बार इसकी बात कर रहे थे अभी, और इसी ने इस ऑर्डर को रिवोक किया। तो जान लेते हैं थोड़ा सा इसके बारे में भी, कब आई थी ये। पूसा में स्टैब्लिश्ड है। इसका काम क्या है, ये प्रोटेक्शन करती है प्लांट वैरायटीज़ का, और सबसे बड़ी बात है फार्मर के राइट्स को ज़रूर प्रोटेक्ट करती है ये। अगर कोई भी ऐसी क्रॉप, जैसा मैंने आपको बताया, कोई भी ऐसी क्रॉप वैरायटी इंडिया में अवेलेबल है, वो अगर प्रोड्यूस की जा रही है और कहीं कोई फार्मर इंडिया में उसको प्रोड्यूस कर लेता है, उसको ग्रो कर लेता है, तो उसको आईपीआर में नहीं लाया जाएगा। यानी यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि ठीक है, आईपीआर के जो राइट्स हैं वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन हमने फार्मर के लाइवलीहुड राइट्स को ज़्यादा ऊपर रखा है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो भी फार्मिंग होती है वो बेसिक लाइवलीहुड लेवल पे होती है। हम कोई कमर्शियल फार्मिंग नहीं कर रहे हैं, बहुत बड़े लेवल पे नहीं करता हमारा फार्मर, तो उसको रोका नहीं जाएगा। कोई भी ऐसे आईपीआर वाली क्रॉप है, अगर फार्मर उसको ग्रो करने भी लग गया है तो यहाँ पे फार्मर के पास राइट है।
तो यहाँ पे प्रोटेक्शन जैसो आपने देखेंगे कि इस, इस इसी के चलते एक लॉ भी पास किया गया। अब protection of plant varieties and farmers rights act 2001 में पास किया गया था। इसमें क्या किया गया, एक एक इफेक्टिव सिस्टम दिया गया जिसमें नई वैरायटीज़ को <clears throat> एनकरेज किया जाएगा, साथ ही साथ फार्मर्स के राइट्स को भी यहाँ पे एनकरेज किया जाएगा, यानी फार्मर को भी कुछ राइट्स मिलेंगे, फैसिलिटेशन होगा, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जो भी होगी या ब्रीडर्स जो भी होंगे उसमें फार्मर्स का भी एक प्लेस होगा। तो अल्टीमेटली फार्मर के राइट्स की बात ये कर रहा है। तो इसमें अगर हम देखेंगे कि तीन तरह के राइट्स को यहाँ पे एड्रेस किया जा रहा है। सबसे पहला ब्रीडर का राइट, कोई भी ऐसा पर्सन जो ब्रीडर बनता है। रिसर्चर के राइट्स, रिसर्चर उन क्रॉप्स को बार बार रिसर्च के लिए यूज़ कर सकते हैं, आर एन डी उस पर कर करते सकते हैं। और फार्मर्स के राइट की, फार्मर के राइट भी कहा गया है कि एकदम ब्रीडर जैसे राइट होंगे। अगर फार्मर भी उसको अपने खेतों में ग्रो कर लेता है तो फार्मर भी उसका फिर ब्रीडर माना जाएगा। और अगर वो एक्सटेंड वैरायटी है तो आप फार्मर को नहीं रोकेंगे। एक्सटेंड वैरायटी मतलब ऐसी वैरायटी जो भारत में अवेलेबल है, भारत में कहीं और ग्रो की जा रही है। लेटर से पंजाब के फार्मर्स उसे ग्रो कर रहे हैं तो फिर गुजरात के फार्मर्स भी उसे ग्रो कर सकते हैं। अच्छा, अब सबसे बड़ी बात आती है कि ये जो 2001 का राइट है, एक्ट है जो, इसे कौन इंप्लीमेंट कर रहा है? इसे department of agriculture cooperation farmer welfare जो है, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर इसको यहाँ पे इन्फोर्स करा रही है। और अल्टीमेटली ये कि ठीक है, आईपीआर एक इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है, एक इंटरनेशनल मैकेनिज्म है, लेकिन जब बात आती है फार्मिंग पे तो हम हमेशा फार्मर के लाइवलीहुड की बात करते हैं, फार्मर के कुछ बचाने की बात करते हैं, फार्मर के ही राइट्स की बात करते हैं। तो सिमिलरली इस अथॉरिटी के थ्रू और protection of plant varieties and farmers rights act 2001 के थ्रू हम यहाँ पे फार्मर को ही ज़्यादा प्रोटेक्शन देने की बात करेंगे, इसीलिए पेप्सिको से ये जो आईपीआर के राइट्स हैं वापस ले लिए गए हैं। तो आशा करता हूँ क्लियर हो गया होगा आपको। अब आपको भी समझ में आ गया होगा कि क्यों इतना क्रिस्पी चिप्स आपके घर तक पहुँचता है, ऐसा क्या है उसके पीछे का साइंटिफिक फिनोमिनन। हमारे जो कोर्सेज हैं उसके प्राइसेस फर्स्ट जनवरी से बढ़ रहे हैं 2022 से, तो आप अभी बाय कर लीजिए। बाकी अगली वीडियोज़ में ज़रूर मिलते रहेंगे, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.